Hello everyone, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आप सभी कैंडिडेट के लिए बहुत बड़ी भर्ती लेकर आया हूं जो कि अमेजिंग रिक्वायरमेंट है। इंडिया का सबसे बड़ा स्टील प्लांट Tata Steel की तरफ से ज़बरदस्त vacancy, permanent job vacancy release की गई है। यहाँ पर आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री सभी कैंडिडेट के लिए बहुत ज़बरदस्त वैकेंसी है। भर्ती रिलीज की गई है। Tata Steel एक ऐसी डिपार्टमेंट है जो लास्ट ईयर जैसे नवंबर, दिसंबर और जनवरी फर्स्ट में वैकेंसी निकालती है। Tata Steel के अलग अलग डिपार्टमेंट हैं। बहुत बड़ी भर्ती है। डाउन स्ट्रीट की तरफ से भर्ती है। ऑल इंडिया लेवल के लिए रिक्वायरमेंट है। चलिए डिटेल में बात करते हैं, फॉर्म कैसे भरनी है, कौन कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कौन से ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं, ब्रांच क्या होगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। मैं फॉर्म भरने का पूरा प्रोसेस बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपकी कोई भी डाउट ना रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आप आगे बढ़ने से पहले जितने भी आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री के कैंडिडेट हैं, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर फर्स्ट बार हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। सो गाइज, ये जो रिक्वायरमेंट है, local employment office copy of gates pass for contract employee passed in TSDPL, इसमें सभी कैंडिडेट के लिए वैकेंसी है। अगर आप एक एम्प्लॉय हैं Tata Steel के तो भी अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि आपके फादर वर्क करते हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ना एम्प्लॉय हैं ना ही आपके फादर वर्क करते हैं, यानी आप आम कैंडिडेट हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई कौन-कौन कर सकता है, क्योंकि रिक्वायरमेंट जो है डिप्लोमा के लिए वैकेंसी है, आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी है, एआईटीआई यानी जो अप्रेंटिस किए हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। कुछ एम्प्लॉय की बात मैं करूं तो कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय टाटा में वर्क कर रहे हैं तो आपके लिए एज लिमिट, कोई एज लिमिट नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एम्प्लॉय वर्ल्ड में हैं तो आपके लिए 30 साल एज लिमिट है। अगर आप अदर कैंडिडेट हैं तो 18 साल से लेके 28 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। चलिए चलते हैं फॉर्म की ओर। सो गाइस, फॉर्म के द्वारा मैं आपको इन्फॉर्म बताऊंगा। जो वैकेंसी है Tata steel down state products limited से वैकेंसी रिलीज की गई है। एज देखो, एज काफ़ी मायने रखती है। एज 1 दिसंबर 2023 को आपको काउंट की जाएगी। न्यू रिक्वायरमेंट है 1 दिसंबर 2023 आपका एज कंप्लीट हो जाना चाहिए। 18 साल से लेके 28 साल के कैटेगरी में बता दूं, कॉन्ट्रैक्ट वर्क है तो इसमें चूज करेंगे। एम्प्लॉय वर्ल्ड में है तो आउटसाइड वाले इसमें you choose करेंगे। यहाँ पर अपना नाम, middle name, last name, date of birth, age, gender, community, सेलेक्ट करना है। पी डब्ल्यू डी है तो यस, नहीं तो no. Email ID, alternate email ID, mobile number यहाँ पर फिल करना है। Marital status, father name, nationality, domicile में अगर आप झारखंड के से बिलोंग करते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो सेलेक्ट करेंगे। Valid ID, Aadhaar number, Aadhaar address, assessment में आप किसमें एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं, लैपटॉप, पीसी या मोबाइल में, जिसमें भी एग्ज़ाम देना है सेलेक्ट कर लेना है। ऑनलाइन घर बैठे आपका एग्ज़ाम होगा। टेंथ पास डिटेल यहाँ पर एड्रेस, पूरा एड्रेस फिल करना है। स्टेट सेलेक्ट कर लें, सारे स्टेट का मिल जाएगा। इंडिया के किसी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन फिलअप करना है। टेंथ का detail, board, passing year, stream जो भी है, स्कूल या कॉलेज नेम, परसेंटेज, इसी तरह ट्वेल्थ का फिल कर लें अगर आप कर रखी है तो। Then diploma board year select branch, देखो mechanical, metrology, electrical and instrumentation, other में फिल कर लेना है। यहाँ पर फिलअप कर ले दें जो है। यहाँ कॉलेज नेम, इसी प्रकार बी ए बी टेक कर रखी है तो फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट I T I, I T I कर रखी है तो यहाँ पर अपना ट्रेड सेलेक्ट कर लेना है। आई टी आई करके जो अप्रेंटिस कर रखी है अप्लाई कर सकते हैं। जो ट्रेड है सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर कॉलेज नेम अगर आप अदर स्किल कर रखी है तो फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म अच्छे से फिलअप करना है। डू यू वर्क एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो यस, नहीं तो नो फिलअप कर देना है। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से रजिस्ट्रेशन करने के बाद सबमिट करना है। ये, ये फॉर्म है, मैंने बताया कि कैसे अप्लाई करना है। उसके बाद अपना फ़ोटो एंड डॉक्यूमेंट अपलोड करनी होगी। जैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे उसके बाद आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन के बाद अपना फोटोग्राफ डॉक्यूमेंट अपलोड करनी होगी, जैसे आधार कार्ड हो गया, मार्कशीट। देन आपको फिर फिनिश करनी है। कुछ दिन बाद आपको मेल आएगा, मैं आपको बता देता हूँ। कुछ इस तरीके से आएगा। ये कलिंगनगर से आया है तो इस तरह से मेल आएगा। इसमें आपको जमशेदपुर से मेल आएगा। कलिंगनगर उड़ीसा में पड़ता है। कुछ दिन पहले वैकेंसी निकाली गई थी, ज़रूर अप्लाई करना, जाओ जाकर अप्लाई करो। आई होप कि वीडियो यूजफुल लगी। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।